एल आई सी की लिस्टिंग होते ही होते ही एल आई सी की आईपीओ जो लिस्टिंग होते ही सत्रह तारीख को बनेंगे अरबपति। कौन बनेंगे ये भी इस वीडियो में आप अच्छी तरह जान लीजिए। चलिए बताते हैं कि LIC IPO की लिस्टिंग सत्रह तारीख को होते ही अरबपति बनेंगे, ये कौन बनेंगे ये भी आप जान लीजिए। और ये जो CAKE दिख रहे हैं ना, और ये एलआईसी की IPO listing होते ही जो अरबपति बनेंगे वो CAKE काटना शुरू करेंगे। चलिए आइए बताते हैं कि कौन लोग बनने वाले हैं लिस्टिंग होते ही। सबसे पहले जान लीजिए कि एलआईसी की जो आईपीओ है ये आपको पंद्रह साल से पच्चीस साल के लिए जो भी रखेंगे लॉन्ग टर्म के लिए एलआईसी की IPO listing होते ही अरबपति बनेंगे और CAKE कटेगी। कौन काटेंगे वो भी जान लीजिए। पंद्रह से पच्चीस साल के लिए ये जो रखेंगे वही सत्रह तारीख को ही CAKE काट लीजिए, क्योंकि आप बहुत बड़े अमीर धनी बनने वाले हैं। और इसमें सबसे पहले बनेंगे वो है आपको डीआईआई और एंकर, जो आपको बहुत बड़े माल उनके हिस्से में गया है दोस्तों। दूसरे तरफ वो बनेंगे जो लिस्टिंग होने के बाद लिस्टिंग होने के बाद लिस्टिंग होने के बाद सत्रह तारीख से सत्रह तारीख से कम से कम सत्रह मई से सत्रह मई दो हज़ार बाईस से सोलह मई दो हज़ार पच्चीस तक, जी दो हज़ार पच्चीस तक, मतलब कि तीन साल, कम से कम तीन साल जो रखेंगे वो ज़रूर हंड्रेड परसेंट मुनाफे में रहेंगे और उनका पोर्टफोलियो भी हेल्दी रहेगा। दूसरी तरफ जिनको मिला है वो नहीं रखना चाहते, तो आप एक बात ध्यान दीजिएगा कि लिस्टिंग होते ही अगर आप प्रॉफिट में है तो सेल करके प्रॉफिट बुक कर लीजिएगा और ये नहीं कहिएगा कि सर आपने पहले बताया नहीं, क्योंकि आईपीओ आईपीओ की कहानी जो है पूरी हिस्ट्री हमारा एक वीडियो है इस टाइप का बहुत बढ़िया कि लिस्टिंग IPO listing होने के बाद क्या रखना चाहिए, तो इसका भी जवाब है। क्या IPO listing के बाद नहीं रखना चाहिए, इसका भी जवाब है। क्या IPO listing के समय प्राइस वही रहता है जो आईपीओ की जो वैल्यू रहती है? नहीं दोस्तों, IPOLUCLISTING जो होती है वो प्राइस नहीं रहता है। ये प्राइस आपको बढ़ा हुआ भी रह सकता है और घटा हुआ भी रह सकता है। तो घटे हुए दाम पे आप कभी भी नहीं बेच सकते। और हम आशा करते हैं कि एलआईसी की आईपीओ जो लिस्टिंग होगी उसकी प्राइस जो है जैसे लिस्टिंग होगा वो नीचे की तरफ जाना शुरू हो जाएगा, क्योंकि ज़्यादा कोशिश रहेगा कि कोई भी बेच नहीं पाए। जी दोस्तों, biggest analysis by Intraday Tech Mumbai M B A B K Singh. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।